का तो अधर दोस्तों नमस्कार सभी का सागत अपनी यूटूब चैनल में दोस्तों में जोलए कि आप सब ठीक होंगे सर्क होंगे तो बिना समय गाइए होके तौपिक पर ध्यान देते हैं आज क्या है हम यह देखते हैं तो दोस्तों सामने देखिए तभी आपको यह टापिक आसानी से समझ में आएगी तो आज हम बात करते हैं बावर गारा नड़े गए परमुक यूद तो यह है यूद बर्थ पर्च और परडाम तो जैसे देखिए यह पहला है पानी पत का पर्थम यूद पानी पत का पर्थम य चला गया था कब से कब तक चला था तो यह चला था 21 अपरेल 1526 यह यूद यह इस वर्थ लड़ा गया था और यह पच्छ कौन थे बावर ने किसके साथ यूद किया था तो इब्राहिम लोदी और बावर के बीच में यह यूद हुआ था और इसका परणाम निकलके आया थ कि बाबर बिजय हुआ था कौन बिजय हुआ था बाबर इस यूद में बिजय हुआ था अब हम बात करते हैं नमबर दो खानवा का यूद खानवा का यूद ला गया था सत्रा मार्च 1527 को और इसमें बाबर के साथ और किसका यूद हुआ था तो राला सांग यों बाबर के बीच में यूद लड़ी गई थी और पलाम निकल के क्या आया था कि बाबर बिजय हुआ था इसमें भी बाबर बिजय हुआ था तो अब हम बात करते हैं आगे सामने देखे तभी आपको ये टापिक आसानी से साज में आएगी तो अब हम बात करते हैं नमबर तीन चंदेरी का यूद जो की 29 जून को लड़ा गया था 29 जून 1528 इसवी को ये यूद लड़ा गया था किसके किसके बीच में महदनी, राय वा बाबर के बीच में ये यूद लड़ा गया था और इसका पारा क्या निकल के आया था कि बाबर ही इस यूद में भी बिजय हुआ था कौन विजय हुआ था बाबर अब हम बात करते हैं नमबर चार घाघरा का यूद बर्ष कितना था ये था छा मई 1529 छा मई 1529 इस्वी को ये यूद लड़ा गया था और क्या था ये जिसके पच्च में पच्च में अफगानो योम बाबर के बीच में ये यूद लड़ी गई थी और इसमें परणाम क्या निकल के आया था कि बाबर बिजय हुआ था बाबर बिजय हुआ था तो दोस्तो आज का टापिक यहीं समाप्त होता है सबसे महत्पूर क्या है कि बाबर में चार यूद लड़ा है और चारों में बाबर ही बिजय हुआ है तो दोस्तो आज का टापिक यहीं समाप्त होता है अगर आपको यह टापिक थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो पिलीज लाइक सेर और सस्क्राइब कीजिए ज़ादा से ज़ादा सेर कीजिए और अगले दिन मैं एक नए टापिक के साथ हाऊंगी नए जोस के साथ आपसे मिलूंगी तब तक के लिए जय हिंद जय हारत हलो दोस्तो नमस्कार आप सभी कर स्वागत अपनी यूट्यूब चैनल में दोस्तों उम्मिद करते हैं कि आप तठीक होंगे सब्स होंगे मस्त होंगे करना आपसे इaat Whatsapp कर से द्यांगर। तो चलो दे के तभी आंक को ये टापिक असानी से समझ में आएगा 5 कि अरुप है अ작शी है अरशागी पछन शहांगीक आँगा 5 झाल झाल